Bazball बन रही है बैट बॉल। जी हां, ऑस्ट्रेलिया के आगे इंग्लैंड वाले फिर पस्त होते दिख रहे हैं और ऐसा होते ही Bazball की शिकायतें शुरू हो गई हैं। लॉर्ड्स में चल रहे Ashes दो हज़ार तेईस के दूसरे टेस्ट में इंग्लैंड अपनी पहली पारी में बड़ा स्कोर नहीं कर पाया। मजबूत शुरुआत के बावजूद उनका मिडल ऑर्डर फेल हुआ और ऑस्ट्रेलिया को पहली पारी में ठीक लीड मिल गई। ओपनर्स जैक क्राउली और बेन डकेट ने अच्छी बैटिंग की थी। इंग्लैंड एक वक्त पर एक विकेट खोकर एक सौ अट्ठासी रन बना चुका था, लेकिन फिर ऑस्ट्रेलिया ने शॉर्ट बॉल्स फेंकनी शुरू करी और इंग्लैंड पस्त हो गया। दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक टीम ने चार विकेट खोकर दो सौ अठहत्तर रन बनाए थे। क्राउली ने एक बार फिर से इंग्लैंड को तेज शुरुआत दी। उनकी पारी पर बात करते हुए पूर्व कप्तान Michael Vaughan ने कहा, जैक क्राउली ने वही किया जो वो करते आए हैं। वो खूबसूरत अंदाज में बैटिंग करते हैं। आपको लगता है कि आज उनका ही दिन है, वो अड़तालीस रन बना भी देते हैं, लेकिन फिर सामने वाले को अपना विकेट गिफ्ट कराते हैं। इंग्लैंड की बैटिंग की समस्याएं बताते हुए वॉन ने आगे कहा, इस इंग्लैंड टीम के साथ यही समस्या है, उन्हें समझ ही नहीं आता कि वो कब टॉप पर है। वो बस इसी तरीके से चलते रहते हैं। उस विकेट की कोई जरूरत ही नहीं थी। अगर आपको ऐसे विकेट पर ये खूबसूरत गेंद मिलती है तो आप कहते हैं बढ़िया बॉलिंग, लेकिन इस विकेट पर बहुत ज्यादा खूबसूरत गेंदें नहीं फेंकी जाएंगी। दिमाग लगाकर खेलो भाई, हम मनोरंजन को मूर्खता के साथ मिक्स नहीं कर सकते। बता दें कि इस दिन इंग्लैंड ने ज्यादातर विकेट ऐसे ही गंवाए। बेन डकेट अट्ठानवे के निजी स्कोर पर वापस लौटे, उन्हें जॉश हेजलवुड की शॉर्ट बॉल ने निपटाया, जबकि जो रूट और ओली पोप पुल शॉट खेलने के चक्कर में डीप स्क्वायर लेग पर लपके गए। इंग्लैंड एक वक्त मैच पर पकड़ बना चुका था, लेकिन फिर ऑस्ट्रेलिया ने वापसी कर ली और फिर तीसरे दिन इंग्लैंड ने अपना काम और बिगाड़ लिया। उन्होंने सिर्फ सैंतालीस रन जोड़कर छह विकेट गंवा दिए। टीम पहली पारी में कुल तीन सौ पच्चीस रन ही बना पाई और पहली पारी में इक्यानवे रन से पिछड़ गई। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने, मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।